और अब बात करते हैं आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, बिजनेस में सफलता पाने के लिए, नौकरी में तरक्की पाने के लिए और संतान सुख पाने के लिए आपको भाद्रपद महीने में कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं। इन सब सुखों के लिए कौन सा उपाय करें?
देखो, इस महीने में दही का प्रयोग तो हमारे शास्त्रों में वर्जित है, जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था। लेकिन अगर पूरे भाद्रपद मास में श्री कृष्ण को पंचामृत से स्नान कराया जाए, भाई अगर आपके घर में लड्डू गोपाल हैं या आपके पास प्रभु की कोई सेवा विग्रह के लिए है, कोई विग्रह है सेवा के लिए, तो आप दक्षिणावर्ती शंख में दिव्य पंचामृत भर करके और पुरुष सूक्तम के मंत्रों को बोलते हुए, भाई पुरुष सूक्त का मंत्र कठिन है। ओम सहस्र शीर्षा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सह भूमि ग्वं सर्वतः स्मृत्वा ततिष्ठ दशांगुलम पुरुष वेद सर्व यद्भूतम यच्च भाव्यम उतामृत शेषानो जतनेन्नातिरोहति। इस तरह से सोलह मंत्रों का जो समूह है उसको पुरुष सूक्त कहा जाता है। तो कोई बात नहीं, आज मोबाइल एक बड़ा वरदान बन गया है। अगर ये थोड़ा बुराई कर रहा है तो कुछ अच्छाई भी कर रहा है। इसमें अपना यूट्यूब खोल लीजिए और उसमें लिखिए पुरुष सूक्तम और उसको बजा दीजिए। अब पुरुष सूक्त के सोलह मंत्र चलने लगेंगे और आप दक्षिणावर्ती शंख में पंचामृत भर के अपने लड्डू गोपाल को या भगवान श्री कृष्ण के विग्रह को थाली में रख करके उनका दिव्य अभिषेक करिए। आपका जीवन सफल हो जाएगा, आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी, आपका जीवन धन्य हो जाएगा। और जिन लोगों को संतान सुख नहीं मिल रहा है, संतान नहीं हो रही है या संतान हो करके दुख दे रही है, तो उन लोगों को इस माह या तो कृष्ण का जन्म उत्सव अपने यहाँ मनाना चाहिए या भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव में शामिल होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है पूरे भारत के लोग इकट्ठा होकर मथुरा चले जाइए और वहां की प्रशासन व्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाए, ये मैं नहीं कह रहा हूं। भगवान हर जगह जन्म ले लेंगे, आपके घर में भी जन्म ले लेंगे। आप केवल उनका जन्मोत्सव मनाइए, आपके घर में वो आएंगे। कहते हैं संत ना, कहाँ कहाँ जहां प्रभु नहीं, ऐसी कोई जगह बताओ विश्व में जहां प्रभु न रहते हों। कण कण में रहते हैं, कण कण में रहते हैं, जहां आप देखोगे वहीं रहेंगे। और अपना आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए भैया श्रीमद् भगवद गीता का पाठ करिए, ये परिणाम शुभ देगा। इस महीने में लड्डू गोपाल और शंख की स्थापना भी आप अपने घर में कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं किए हैं। इससे संपन्नता आती है। कानूनी विवाद में व्यर्थ में अगर फंसे हुए हैं तो बेलपत्र पर मावा रखकर शिवलिंग पर अर्पित करें। नौकरी में तरक्की पाने के लिए भाद्रपद मास में भगवान श्री कृष्ण को खीर का भोग लगाएं। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए इस मास में अपने घर में शंख रखें।
आपकी किसी तरह के नुकसान की आशंका है या नुकसान होने वाला है तो उससे बचने के लिए भगवान श्री कृष्ण के चित्र पर सफेद चंदन केसर मिला करके अर्पित करिए। प्रोफेशनल जिंदगी में सफलता चाहते हैं तो भाद्रपद महीने में कृष्ण को खीर का भोग तुलसी का पत्ता डालकर जरूर लगाएं और मजदूरों को भी खिलाएं। कारोबार में सफलता के लिए श्री कृष्ण पर सफेद धागा अर्पित करें। दूसरे दिन उस धागे को अपने गले में, अपने काउंटर में, अपने कैश काउंटर में रख सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।